हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का हमारे इस यूटूब जैनल एलफा मोनिटर में बहुत बहुत सवागत है 99 परतिसत लोग नहीं जानते हैं हारट अटेक से एक महिने पहले ही सरीर देता है यह 5 संकेत कौन से संकेत आईए जानते हैं इस वीडियो के मात्यम से दोस्तों वीडियो को आखरी तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जनकरी है वो प्राप दोस्की और अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक तो करना ही है और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ सेर भी करना है ताकि उन्हें भी इस जनकरी का पता चल सके और वो भी इसका फाइदा उठा सके और हमारे इस यूटूब चेनल एलफा मोनेटर को सब्सक्राइब जरूर करना है और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी कलिक करना है तो चलिए शुरू करते हैं हारट टैक आने से पहले सरीर देता है यह संकेत नमबर एक चक्कराना चक्कराने की बात तो लोग अक्सर नजर अंदाज कर देते हैं लेकिन ऐसा तब होता है जब दिमाग तक उक्षिजन नहीं पहुँच पाती ऐसा तब होता है जब हरदे में कुछ गड़बडी हो इसलिए चक्कराने पर आप एक बार अपने डोक्टर से जांस जरूर करवाएं नमबर दो पेर अथवा अन्य हिस्सों पर सुजन दोस्तो हमारा हरदे पूरे सरीर में खून की सप्लाई करने का काम करता है यदि इस काम में कुछ रुकाउटे आती है तो कई हिस्सों में खून सप्लाई नहीं हो पाती जिस वज़े से उन जगों पर सुजन आ जाती है इसलिए ऐसी इस्तिती होने पर डोक्टर से जांस जरूर करवाएं नमबर तीन कमजोरी और ठकान किसी भी वैक्ति का सरीर कमजोर तब पड़ता है जब ऑक्सिजन अच्छी तरह से सप्लाई नहीं हो पा रही होती है हड़ते खून के सहरे ऑक्सिजन पूरे सरीर में सप्लाई करता है लेकिन अगर यह काम शहीश नहीं हो रहा हो तो कमजोरी और ठकान जैसी समस्या उत्पन होती है यदि यह समस्या आपको लंबे समय से है तो एक बार डोक्टर से जांस जरूर करवाएं नमबर चार सीने में दर्द या जलन यदि किसी वेक्ति को सीने में अक्सर दर्द और जलन की समस्या रहती है तो इसे बिलकुल भी नजर अंदाज ना करें और अपने डोक्टर से संपरक करें और दोस्तो नमबर पांस है सांस लेने में तकलीफ यदि आपको अक्सर सांस लेने में तकलीफ होती है तो आप एक बार डोक्टर से जांस जरूर करवाएं ऐसा तब होता है जब हरते फेपड़ों तक उक्सिजन ना पहुंचा पाता तो दोस्तों ये थास का हमारा वीडियो आसा करते हैं आपको हमारे दोरा दी गई जानकरी पसंद आई होगी आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस यूटूब जैनल एलफा मोनिटर को सब्सक्राइब करें धन्यवाद